ओके जी, तीन चीज़ें जो हमने अभी देखी हैं, जिसको entropy बोला जाता है, Gini impurity बोला जाता है, information gain बोला जाता है, इनको हम कंप्यूट करते हैं या इम्प्यूट करते हैं इनसाइड python, और python की लाइब्रेरी जिसका नाम है मैथ, उसको यूज़ करेंगे। Let's jump into it और अपनी स्क्रीन के ऊपर हम अभी देखते हैं किस तरीके से इन्हें कैलकुलेट करना है। यहाँ पे चौदह नंबर मैं डिज़ाइन करता हूँ और इसको मैं बोलता हूँ decision tree dot I P Y N B. ये मैंने बना ली जनाब फाइल नई। यहाँ पे हम बेसिकली सबसे पहले तो कर्नल साहब को सिलेक्ट कर लेते हैं। कर्नल साहब हमारे आ गए हैं। अब कर्नल साहब के बाद जो अगला काम है, हमने इंपोर्ट मैथ, ये लाइब्रेरी को इंपोर्ट करना है और ये ऑटोमेटिकली आपके पास इंस्टॉल होगी। अगर आप मेरे पिछले लेक्चर देखते आए हैं तो आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। अब हमने अगला काम क्या करना है, मैथ को इंपोर्ट करने के बाद हम एक एग्जाम्पल डेटा सेट बनाते हैं। एग्जाम्पल डेटा सेट, ठीक है। एग्जाम्पल डेटा सेट के अंदर कुछ इस तरीके से हम दो क्लासेस बनाते हैं। For example let's say we have a data set with two classes A and B. एक एग्जाम्पल है कि हमारे पास दो क्लासेस हैं ए एंड बी, वो कोई भी क्लासेस आपके पास भी हो सकती हैं, बाइनरी या डिफरेंट किस्म के डेटा सेट की। Suppose in a data set of ten elements, यानी कि दस एलिमेंट टोटल है, four are class A and six are of class B, यानी कि टोटल एलिमेंट हमारे पास हैं छः और चार दस। और अगर मैं यहाँ पे टोटल एलिमेंट्स को ड्रा करूँ so it will be equal to total underscore, बल्कि इसको total is equal to N underscore A plus N underscore B, ऐसे कर लेते हैं। ये हमारे पास आ गया टोटल, ठीक है। सो ये हमने क्लास ए के और क्लास बी के टोटल एलिमेंट्स यहाँ पे दे दिए, तो हमारे पास यानी कि चार डेटा पॉइंट ऐसे हैं जो क्लास ए से बिलोंग करते हैं और छः डेटा पॉइंट ऐसे हैं जो क्लास बी को बिलोंग करते हैं। अब हमने क्या करना है, पहली बात तो यह है प्रोपोर्शंस कैलकुलेट करनी है। मैं यहाँ पे इनको रन करने के बाद प्रोपोर्शंस कैलकुलेट करते हैं। Let's calculate the proportions. Proportions कैसे कैलकुलेट होती हैं, अगर आपको याद हो तो it's very easy. Proportion of A यानी कि पी ऑफ ए मैं कर लेता हूँ यहाँ पे is equal to, आपने टोटल में से फोर को डिवाइड कर देना है, ठीक है, यानी कि चार बटा दस। और फिर इसी तरीके से P of B is equal to total में से आपने बी जो सॉरी नंबर ऑफ बी है उसको डिवाइड कर देना है दस पे। तो ये आपके पास प्रोपोर्शंस आ गई। आप इसको प्रिंट भी कर सकते हैं।
It's very simple, just to show you कि आप जब इनको प्रिंट करते हैं so it will look like this. पहले की पॉइंट फोर प्रोपोर्शन है, दूसरे की पॉइंट सिक्स है, प्रोपोर्शंस आपके पास आ गई। अब हम यहाँ पे entropy कैलकुलेट करेंगे। Entropy के लिए आप सिंपली क्या करते हैं, ये मेजर ऑफ सर्टेनिटी होती है जो हमने पहले भी देखा है। मैं यहाँ पे entropy लिखता हूँ is equal to, this is equal to, now you will write this algorithm, this formula आप कह सकते हैं minus P of A multiplied by math का logarithmic ratio of P of A comma two minus P of B, यानी कि proportion of B multiplied by log of P of B comma two, ठीक है। तो हम ये वही फॉर्मूला लिख रहे हैं जो हमने, let me show you, entropy का यहाँ पे देखा था। मैं आपको भी उस फॉर्मूले पे ले जाता हूँ। यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला हमने लिखा है, माइनस लगा के आपने क्या करना होता है, ए जितनी भी क्लासेस हैं उनकी प्रोपोर्शन लेके दूसरे का लॉग लेके आपने उसके साथ उसको मल्टीप्लाई करना होता है। मैंने वही काम किया है, नॉट मोर देन दैट, ठीक है। सिंपली ये वाला हमने कर लिया और इसकी प्रोपोर्शन जो है वो हमने करने के बाद इसको बेसिकली हमने यहाँ पे लॉग टू जो है वो ले लिया। अब यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा। इसकी एक और, एक और चीज़ हो सकती है कि लॉग टू को आप इस तरीके से भी ले सकते हैं। यूजुअली, अ, कोडिंग के अंदर डिपेंड करता है कि आपने किस तरीके से लॉग टू जो है वो लिखना है। So you can also write log two like this, hopefully it will work. So entropy आपके पास entropy की वैल्यू आ जाएगी, प्रिंट entropy, तो ये आपके पास इस तरीके से entropy आ गई पॉइंट नाइन सेवन, ठीक है। यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा कि पॉइंट नाइन सेवन है। अब आगे बात करते हैं, ये तो होगी हमारी entropy. और यहाँ पे अगर मैं दूसरे तरीके से इसे कैलकुलेट करूँ, आई एम जस्ट क्यूरियस कि अगर मैं कॉमा टू लिखता हूँ यानी कि लॉग टू को ऐसे लेता हूँ फिर भी सेम आती है, सो इट डजेंट मैटर, आप इस तरीके से लॉग टू ले लें या आप दूसरे तरीके से ले लें, डजेंट मैटर। Entropy आपके पास पॉइंट नाइन सेवन है। अब आगे चलते हैं, entropy के बाद हमारी Gini impurity हमने कैलकुलेट करनी है। Gini impurity, तो Gini impurity के लिए आप सिंपली लिख सकते हैं Gini is equal to one minus, आपने वन माइनस और इस तरीके से आपने दो चीज़ें लिखनी है, पहली प्रोपोर्शन का स्क्वायर माइनस दूसरी प्रोपोर्शन का स्क्वायर, ठीक है। अब ये वाला जो फॉर्मूला है ये हमने डिफरेंट तरीके से पढ़ा है, मैं आपको दोबारा से दिखाता हूँ।
जो जिनी इंडेक्स का फॉर्मूला है हमारे पास, uh, sorry Gini impurity not Gini index. तो यहाँ पे अगर गौर करें वन माइनस, तो हमने क्या किया, दोनों की प्रोपोर्शंस ऑटोमेटिकली पहले ली हुई हैं, प्रोपोर्शंस ऑफ आई, इन दोनों को जमा करना है, यानी कि ये जो चीज़ है proportion of A plus proportion of B और उन दोनों का स्क्वायर है, ठीक है, ये जो फॉर्मूला लिखा हुआ है। सो मैंने इसको सिंपली क्या किया है, यहाँ पे प्रोपोर्शंस हमारे पास पहले ही थी, अगर मैं इसको ब्रैकेट लगाऊं तो यहाँ पे मुझे प्लस लिखना पड़ेगा। तो इस इक्वेशन को हमने पहले ही रिजॉल्व कर लिया क्योंकि बाहर माइनस है तो यहाँ पे इसको माइनस कर दिया, ठीक है, और दोनों की हमने रेशो जो है वो सेपरेट कर दी। अब proportion of A proportion of B हमारे पास आ गई, अगर हम प्रिंट करेंगे तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से आएगी। एंड let me सी के हमारे पास जो यहाँ पे माइनस था वो नहीं है, this is our Gini impurity, ठीक है। अब इसके बाद जो अगली चीज़ हमारे पास आती है information gain, उसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं यूजिंग, उसका फॉर्मूला थोड़ा सा बड़ा है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, जस्ट अ मिनट। यहाँ पे जब हम information gain को कैलकुलेट करेंगे, we will assume a split on some features divided the data set into two subset. हम कहेंगे सबसेट वन एंड सबसेट टू, यानी कि राइट एंड लेफ्ट दो जगहों पे ए की क्लासेस तीन एक साइड पे चली गई, सॉरी दो एलिमेंट्स ऑफ ए आ गए हैं और तीन ऑफ बी आ गए हैं, फिर दो ऑफ ए एंड तीन ऑफ बी, यानी कि जो चार और छः था हमारे पास वो दो और तीन तीन करके दो में डिवाइड हो गए हैं। अब मैं आपको समझाता हूँ ये कैसे हुआ है। मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने लाता हूँ। यहाँ पे हमारे पास थे जनाब ए की क्लास के चार एलिमेंट, बी के छः। हमने क्या किया यहाँ पे इस तरीके से ए की क्लास के दो इधर आ गए, दो इधर आ गए, और यहाँ पे बी के जो तीन थे वो यहाँ पे आ गए और यहाँ पे बी के तीन आ गए। तो हमने इस तरीके से एक स्प्लिट किया है, ठीक है। अब इस स्प्लिट को देखते हैं, हमारे पास, अ, ये पहला स्प्लिट है और उसकी दो और तीन वैल्यूज़ हैं, फिर दूसरा स्प्लिट है और उसकी दो और तीन वैल्यूज़ हैं, ठीक है। इनकी सेपरेट हम दोनों की कैलकुलेट करेंगे प्रोपोर्शंस और उनकी entropy हम कैलकुलेट करेंगे समथिंग लाइक दिस, जो हमने पहले भी कर ली है। फिर हम जो दूसरा प्रोपोर्शन है उनकी, अ, जो दूसरी स्प्लिट है उसकी प्रोपोर्शन कैलकुलेट करेंगे और उनकी entropy कैलकुलेट करेंगे, यानी कि पहले स्प्लिट की और दूसरे स्प्लिट की हमने entropy जो है वो कैलकुलेट कर ली, ठीक है। And then we will calculate the information gain by using entropy minus ये वाला formula multiplied by entropy of one. Again हमारे पास दोनों की proportion in second split and then entropy of two. जब हम इन दोनों चीज़ों को लिख लेंगे तो हमारे पास information gain जो है वो इस तरीके से आ जाएगा। अब आपको मैं समझाता हूँ कि ये जो इक्वेशन हमारे पास इसकी information gain की बनती है, that is somehow this one, ठीक है। हमने क्या किया, Entropy के अंदर से हमने माइनस की है दोनों की Entropy और उनको हमने मल्टीप्लाई किया है यूजिंग डिफरेंट प्रोपोर्शंस, ठीक है। सो सिंपली अगर आप इस इक्वेशन को समझ लेंगे तो आपको ये फॉर्मूला क्लियर हो जाएगा। Entropy माइनस हमने क्या किया, पहले स्प्लिट प्लस दूसरे स्प्लिट की classes divided by total classes, ठीक है, मतलब ये क्लास दोनों की और divided by total multiplied by entropy of one split, ठीक है। फिर इसी तरीके से classes of A and B दूसरे स्प्लिट में डिवाइडेड बाय टोटल और उसकी फिर Entropy. मिसाल के तौर पे अगर मैं आपको इसको और भी आसान करके समझाऊं, so it would be something like this. हमारे पास ये था जी ए इज़ इक्वल टू चार, बी इज़ इक्वल टू छः। हमने इन दोनों को स्प्लिट किया दो में, तो ये हमारे पास पहला स्प्लिट है, ये दूसरा है, ठीक है। इसमें ए की दो हैं, बी की तीन है, इसमें भी ए की दो हैं और बी की तीन है, ठीक है। ये समझ आ गई आपको। अब जब भी Entropy कैलकुलेट होगी वन की तो इसकी होगी, Entropy कैलकुलेट होगी टू की तो इस एक सेल की, इस एक नोड की होगी, ठीक है। तो हमने क्या किया, इन दोनों की Entropy कैलकुलेट की और दोनों की प्रोपोर्शंस कैलकुलेट की हैं, ठीक है। And then we actually linked both of them. यहाँ पे अगर चेक करें, A class plus B class in first split divided by total classes multiplied by entropy of one, इसको हमने लिखा, फिर हमने इसको जमा किया है A class B class of split number two divided by total multiplied by entropy of two, and this is our information gain. और information gain हमारे पास बिल्कुल ज़ीरो आई है। रीज़न क्या है इन चीज़ों को देखने की, और हमारे पास ये information gain ज़ीरो क्यों आई है और बाकी चीज़ें हमारे पास इतनी क्यों आई हैं, अगर हम इसको स्टडी करें, मैं यहाँ पे बेसिक जो फॉर्मूला है वही लेके आता हूँ। अब यहाँ पे अगर आप गौर करें, बल्कि इसको मैं स्क्रीनशॉट लेके और बारी बारी करके आपको वहाँ पे समझा देता हूँ नोटबुक के ऊपर कि इससे हमें आउटपुट क्या मिली है, ठीक है। Let me take a screenshot from here और इसको हम यहाँ पे लेके आते हैं, यहाँ पे प्रिंट करते हैं। Now it would be easier for us to understand. अब अगर गौर करें, Entropy की वैल्यू जितनी हमारे पास आई है, the calculated entropy of the data set is approximately point nine seven one. This value indicates a moderate level of disorder, बिल्कुल कम है इन द डेटा सेट, यानी कि दरमियाना सा जो है वो हमारे पास डिसऑर्डर या इम्प्योरिटी है। Considering that it's not very close to zero, which would be mean no disorder, and not at its maximum, which would be mean its complete disorder for the binary class. तो कंप्लीट डिसऑर्डर क्या होता, अगर ए भी पाँच होता बी भी पाँच होता। हमारे पास ए है चार और बी है छः, तो ये देखें डिसऑर्डर तो है लेकिन इससे कम है, ठीक है। सो entropy ने हमें क्या बताया कि इस एक सेल में पॉइंट नाइन सेवन का मतलब है it's not equal to one, लेकिन पॉइंट नाइन सेवन भी entropy अच्छी खासी है, मतलब ये कि हमें फाइनल डिसीजन तक नहीं पहुंचे, यहाँ पे इम्प्योरिटी अच्छी खासी है। फिर आते हैं Gini impurity पे। The Gini impurity for data set point four eight, the value of being less than point five suggests some level of impurity in the data set but still indicates a mix of class A and B. Gini impurity ने भी यही चीज़ हमें सजेस्ट की कि अभी भी इम्प्योर है डेटा। पॉइंट फाइव से ऊपर होता तो बहुत ज़्यादा इम्प्योर है, पॉइंट फोर से फोर एट से नीचे है तो इसका मतलब है कुछ कम है, यानी कि छः और चार है, नॉट फाइव एंड फाइव, ठीक है। एंड then हमारे पास आया information gain. जब हमने स्प्लिट किया, the information gain from the chosen split is zero, इसका मतलब है इंफॉर्मेशन आई ही कोई नहीं। But we will see this results implies that split did not reduce the entropy. अब आपको भी पता है कि हमने इन दोनों को बेसिकली दो पे डिवाइड कर दिया है, लेकिन हमारे पास प्रोपोर्शन तो वही है ना, दो और तीन हो या हमारे पास चार हो और छः हो, तो ये रेशो तो वही आ रही है ना। अगर आप गौर करें दो बाय तीन हो, चार बाय छः हो, या यहाँ पे आप अगर इसको कर लें आ, दो चार, अगर मैं इसको कर लूँ चार दो बार आठ, दो चार बार आठ, तीन चार बार बारह, आठ बटा बारह करूँ तो हमारे पास वही चीज़ आती है, ठीक है। सो इसका मतलब है कि अगर यही प्रोपोर्शन रहेगी, ये इस साइड पे चले जाए, ये इस साइड पे चले जाए, हमारे पास ज़ीरो information gain है, कोई इतनी खास इन्फॉर्मेशन नहीं है, हमारे पास प्रोपोर्शन ऑफ क्लासेस सेम रही है। तो information gain रिड्यूस इसका मतलब नहीं हुई, जो हमने स्प्लिट किया उसकी बेस पे हमारी information gain रिड्यूस नहीं, information gain ज़ीरो रही, कोई भी हमें फ़र्क नहीं पड़ा। इसका मतलब है entropy का मतलब क्या हुआ, impurity in the classes, Gini impurity भी वही चीज़ बताती है, information gain भी वही चीज़ बताती है। And now I am going to show you a little example कि यहाँ पे अगर हम दो बाय तीन की बजाय इसको एक बाय तीन कर लें और इसको हम तीन बाय तीन कर लें, अगर आप गौर करें ये चार ही रहेंगे, ये छः ही रहेंगे। अब इसको मैं रन करता हूँ, let's see कोई हमारे पास आती है information gain, बिल्कुल आई पॉइंट फोर सिक्स। क्यों? क्योंकि हमने पहले स्प्लिट के अंदर रिडक्शन होगी रेशो में। अगर मैं इसको ज़ीरो कर दूं और यहाँ पे फोर कर दूं, now let's see, अब हमारे पास point two eight information gain आ गई है, ठीक है। क्यों? क्योंकि एक स्प्लिट में जीरो थ्री है और एक में फोर थ्री है, यानी कि वन स्प्लिट जो है, जो लेफ्ट स्प्लिट हमने किया था उसमें हमारे पास फाइनल क्लास आ चुकी है, लेकिन अभी भी इनको फर्दर डिवाइड करने की ज़रूरत है। तो पॉइंट समथिंग जो आपके पास information gain आई है, इसका मतलब इस स्प्लिट के बाद आपके पास कुछ क्लासेस आई हैं, ठीक है। So this is how you can understand the concept behind, uh, information gain, entropy and Gini index या जिनी, सॉरी, Gini impurity. अब ये चीज़ें कैसे मैटर करती हैं और हमारा एक प्रॉपर, uh, decision tree कैसे बनता है, इसको हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं। I am hopeful कि आपको ये तीन चीज़ें समझ आ गई होंगी। मैंने मैथमेटिकली भी आपको समझाने की कोशिश की है और ये नोटबुक भी इंशाल्लाह आपको मिल जाएगी। अगर आपने लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो please do it for now, and then we are starting our next, uh, talk about कि हमारा जो decision tree है ये कैसे काम करता है यूजिंग scikit learn, और हम इसको ड्रॉ करके भी देखेंगे।